तुई आज कॉंग्रिस के सांसद और पंजाद के पूर्व मुक्यमंत्री चनजी सिंग चन्नी ने खारिस्तान समर्थक अमरित पाल सिंग का नाम लिए बिना उनका समर्थन किया है चन्नी ने कहा है कि देश में अघोशित अपातकाल लागू है एक निर्वाची सांसद पर NSA लगाकर उसे जेल में डाल दिया गया और वो संसद में अपने कुषेत का प्रतिमिधित भी नहीं कर पा रहा उसी अभिवक्त की आज़ादी दबाई जा रही है उसकी ये कहा गया है चन्नी की तरफ से चन्नी का इशारा खुले तोर पर अमरित पाल की ओड़ था वही अमरित पाल जो कि खालिस्तारिन का समर्थक है और पंजाब को भारत से तोड़ने की भारत के तुक्ड़े तुक्ड़े करने की बातें कर चुका है इसे लेकर के चन्नजी सिंग चन्नी का ये बयान सदन में दिया गया है बीस लाख लोगों दोरा पंजाम में मेंबर पार्लिमेंट चुना गया और ओ एन्नेस से लगाकर अंदर रखा हुआ है प्रीडम अब स्पीच उसकी कांसीचुएंसी के लोगों की बात यहां नहीं रख पा रहे ये भी एमर्जेंसी है उसने आज जितना गलत बोला है देश के एजब एमपी नहीं देश के दुश्मन तरह यहां पे बात किया और देश दरुबे की तरह यहां बात किया पहले उन्होंने सिर्फ अमरिपाल की बात नहीं कि उसके आड़ में उसमें जो एनसे लगा हुआ है वो उसने कहा भी किसानों के उपर लगा हुआ है टोटल ही उसने गलत गुम्रा किया कॉंगरस कुछ और भूलियंद यह अद्धी कॉंगरस कुछ वर भूलियंद यह ना थी उन्हां था ना सथे बहलों है कि प्रजाब देश लोंद आडर नो मैंटें कर नवास थे जो सथे अपने बलों एफर्स कर दें कर दें क्योंकि मैं कला किसी खास MP दा नी मैं साड़े 3 और अब बाद बादल फार तबाही की पहारों या फिर मैदान लगातार बारिश लोगों के लिए मुसीबत बनती जा रही और भारी बारिश के वज़े से महराश्य गुजराद हिमार्चल में खालाद बिगड़ चुके हैं पुने में बारिश के वज़े से चार लोगों की पहार से मैदान तक आस्मानी आफ़त मनाली से मुंबई तक आस्मान से बरसी मुसीबत कहीं फटे बादल कहीं पानी की मनमानी ने बढ़ाई परिशानी मौनसून जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है लोगों के लिए मुश्किलें भी बढ़ती जा रही है पहार से लेकर मैदान तक उत्तर से लेकर दक्षुर तक हर तरफ मौसम की चोतरफा मार देखने को मिल रही है मौसम विभागने भी आने वाले दिनों में कई जिलों में बारिश का अनुमान जताया है यानि साफ है कि अभी आस्मानी आफद से रहात मिलने के आसार नजर नहीं आ रही महराश्ट में भी इंदनों मुसीबत के बारिश हो रही है लगातार हो रही बारिश से लोगों को उमस भरी गर्मी से रहात तो मिली लेकिन लगातार हो रही बारिश की वज़े से सडकों पर पानी भर गया जिससे भागती दोड़ती मुंबई की रफतार थम गए मुंबई की लोगों की ये मुसीबत जल्द खत्म नहीं होने वाली क्योंकि मुसम विभाग ने मुंबई में शुक्रवार सुबह 10 बजे तक बारिश का अलट जारी किया है यानि मुंबई में अभी और बारिश होगी और सडकों पर पानी भरने से लोगों की मुसीबतें और भी बढ़ सकती है ये तस्वीरे मुंबई के बांदरा कुरला कॉंप्लेक्स की हैं जहां कुछ देर की बारिश में ही सडकों पर पानी भर गया वहीं नवी मुंबई और चेंबूर में भी भारी बारिश के बाद सडकें दरिया के रूप में तबदील हो गई जबकि कई जगे अंडर पास में पानी भर जानी के वजह से ट्रैफिक को रोकना पड़ गया सिर्फ मुंबई ही नहीं पुणे में भी बादल जमकर बरसे जिसके बाद पुणे के कई इलाकों में पानी भर गया पुणे के सिहंगड इलाके में इतनी बारिश हुई कि सडकों पर घुटनों तक पानी फर गया पानी में डूबने के वजह से कई गाडियां बंध हो गई वहीं दूसरी तरफ रिहाईशी इलाकों में भी कमर तक पानी भर गया वहाँ पार्किंग में खड़ी गाडियां भी पानी में डूब गई मौके पर पहुँची NDRF की टीम ने फसे लोगों का रेस्क्यू किया और नाव की मदद से लोगों को सुरक्षित जगे पहुँचाया गया वहीं भारी बारिश के बाद पुणे के विठल मंदिर के चारों तरफ पानी भर गया मंदिर का गेट पुरी तहर से पानी में डूब गया एक शोरूम में भी बारिश के पानी ने जमकर कहर मचाया भारी बारिश के बाद शोरूम में घुटनों तक पानी भर गया और वहां रखा सारा सामान पानी में भीक कर खराब हो गया गुजरात के राजकोट में भी भारी बारिश के बाद बार जैसे हाला पैदा हो गए वहां कई रहाईशी इलागों में पानी भर गया मंदिर, मकान और दुकान पानी में डूब गए हालात को देखते हुए प्रशासन ने लोगों से सुरक्षित जहेर पर रहने के अपील की है वडोद्रा में आस्मानी मुसीबत से लोग परिशान है भारी बारिश के बाद वहां नदिया उफान पर है और कई गाउं में बाड का पानी घुश चुका है हालात को देखते हुए प्रशासन ने कई गाउं के लोगों को अलट जारी किया है बारिश और बाड की वज़े से सडक और खेट सब पानी में डूब गए जिसके वज़े से कई गाउं का संपक भी तूड गया सबसे बड़ी समस्या शहरों में हो रहे जल भराओ की वज़े से देखनी को मिल रही है वडूद्रा में कई घंटे की बारिश ने पूरे शहर को पानी पानी कर दिया चाहे वडूद्रा का सेयाजी गंज इलागा हो या फिर करजन गाउं कुछ घंटों की बारिश में पूरा जिला तापू की तरहे नजर आने लगा भरूच मैं तो बारिश से इससे भी बुरे हालाद देखने को मिली भीशन बारिश के बाद सूरत से अलंकेश्वर जाने वाला हाईवी पूरी तरहे बार की पानी की चपेट में आ गया हालाद इतने बत्तर हो गए कि लोग जान जोखिन मिटाल कर तेज बहाओ को पार करते दिखाई थी भारी बारिश के वजह से हाईवेड पर इतना पानी भर गया कि सड़क को देख पाना मुश्किल हो गया तस्वीरों को देखकर ऐसा लगा मानो गाड़ियां नदी के बीच चल रही हूँ सूरत में भी जलभराओ की इस सितनी लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी बालेश्वर गाओं में भी हर तरफ पानी जमाखो गया सड़कें, घर और गलियां सब पानी में डूग गये लोगों को डरा रही हैं, उत्तरकाशी में इन दनो नदी नाले लोगों को डरा रहे हैं हालात ये हैं कि लोगों को कही जाने के लिए इन नदीयों को पार करना पड़ता है बच्चे भी जान जोखी में डाल कर स्कूल जाने को मचबूर हैं क्योंकि इसके अलावा उनके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है ऐसे में थोड़ी भी लापरवाही इन लोगों पर भारी पड़ सकती है हिमाचर प्रदेश के मनाली में आस्मान से आई मुसीबत ने जम कर कहर पर पाया वहां बादल फटने से बाढ़ आ गई जिसके बाद उस इलाके में हर तरफ तवाही की तस्वीरें सामने आई अचानक आई सेलाव की वजह से कई रास्ते बह गए तो कई घरों को भी नुकसान पहुचा फिलहाल पुरे देश में बारिश का दौर जारी है और जगे जगे से बारिश और बाढ़ की तस्वीरें सामने आ रही है ऐसी में हम सब को खराब मौसम में सजग और सतर्क रहने की सरूरत है